अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप?
वालेकुम अस्सलाम।
खैरियत से हैं? ठीक ठाक हैं?
अल्लाह का शुक्र है। गुलजार भाई आप कैसे हैं?
बिल्कुल ठीक ठाक अल्हम्दुलिल्लाह। और आज का जो टॉपिक है बहुत इंपॉर्टेंट है।
बहुत इंपॉर्टेंट है और उनके लिए है जिनको osteoporosis यानी हड्डियों का भुरभुरापन हो जाता है और काफ़ी मिनरल्स वगैरह का इस्तेमाल करते हैं, काफ़ी डॉक्टर्स को दिखाते हैं।
जी, तो क्या है आज का टॉपिक ज़रा? जी। जी जी।
ऐसा पेशेंट जो है वो ज़्यादा देर खड़ा नहीं रह सकता, क्योंकि ज़्यादा देर खड़ा होता है तो यूँ लगता है कि जैसे हड्डियाँ टूट रही हैं, वो बैठने की जगह ढूंढता है।
हम्म। हम्म हम्म।
और ऐसे पेशेंट को ज़्यादा खड़ा रहना भी नहीं चाहिए और कहीं पे भी चलते हुए कहीं ठोकर लगे, कुछ लगे, हड्डी टूट जाती है।
हम्म हम्म। हम्म हम्म।
तो हड्डियों का भुरभुरापन वो बोन्स स्क्रीनिंग में आता होता है कि आपका भुरभुरापन कितना हो चुका है।
हम्म। हम्म हम्म
ख़ास तौर पे याद रखिए अपना विटामिन डी का ख़ास तौर पे ख्याल रखा करें। और दूसरा ये है कि जब आर्थराइटिस हो जाती है, हड्डियों में कार्टिलेज कम हो जाता है तो उसमें कड़-कड़ की आवाज़ें आती हैं और उसमें सूजन भी हो जाती है और चलते हुए सांस भी फूलता है और थकावट बहुत ज़्यादा फील होती है।
हम्म। ठीक है। हम्म।
तो आज हम हड्डियों के भुरभुरापन को ख़त्म करना और उसका ख्याल रखना, जिस तरह आप आगे मुस्तकबिल में किस तरह ख्याल रखेंगे, हम उसकी भी अवेयरनेस भी देंगे और साथ में रेमेडी बना कर भी दिखाएंगे।
ठीक।
तो इसमें जो हड्डियों के भुरभुरापन के लिए और तमाम जिस्म के दर्दों को ख़त्म करने के लिए टोटली चार चीज़ें लेनी है आपने। इसमें जो पहली चीज़ है वो गोंद फुलाई, या ये गोंद फुलाई है और ये इसका पाउडर है गोंद फुलाई का।
गोंद फुलाई। ठीक है। हम्म।
इसका वज़न हमने लिया है पचास ग्राम।
ठीक है।
और दूसरी है ये मगज़ बिनोला, ये दिमाग के लिए भी बेहतर है, आसाब के लिए भी बेहतर है और डिप्रेशन के लिए भी बेहतर है।
मगज़ बनोला।
साथ में ये हड्डियों में कार्टिलेज को पूरा करने में मदद देती है।
ठीक।
ये इसका पाउडर है, इसका वज़न भी हमने लिया पचास ग्राम।
ठीक है।
ये है शकाकुल, शकाकुल ये एक लकड़ी होती है शकाकुल, ये मूसली की एक किस्म होती है, जैसे सफ़ेद मूसली, काली मूसली होती है, ये शकाकुल मूसली होती है।
शकाकुल। हम्म। हम्म। ठीक है।
इसका वज़न भी हमने लिया पचास ग्राम।
ठीक है।
आप भिंडी खाते हैं, ये भिंडी के बीज हैं, इसका वज़न भी हमने लिया पचास ग्राम ये पाउडर में।
हम्म। ठीक है। ठीक ठीक।
आप ये सारी चीज़ें साबुत लेके साफ़ करके उसके बाद मिक्स करके बारीक पाउडर भी बना सकते हैं और वज़न बराबर होना चाहिए इन चारों चीज़ों का, पचास पचास ग्राम।
हम्म। सही है। ठीक। ठीक।
और ये डायबिटिक पेशेंट भी ले सकता है क्योंकि इसमें मीठा कोई नहीं है, और इसे हाई बीपी का पेशेंट भी ले सकता है, नमकीन भी कोई नहीं है।
हम्म। हाँ, इसमें नमकीन भी कोई नहीं है तो इसको
और इसकी एक चाय वाली चम्मच छोटी दिन में दो मरतबा, सुबह नाश्ते से पहले, रात खाने से पहले, एक कप दूध के साथ।
हम्म। ठीक। ठीक।
अगर दूध ना हो तो पानी से भी चलेगा ये।
ठीक।
और ये कंटिन्यू चार महीने यूज़ करना और फिर अपना बोन्स स्क्रीनिंग करवाना, आपको इंशाल्लाह नुमाया फ़र्क मिलेगा।
अच्छा, ये जो दूसरी चीज़ है ये हमारे पास ये
जी हाँ, ये दूसरी चीज़ जो है ये गोंद छुआरा है, खजूर के दरख्त का गोंद है ये।
गोंद छुआरा। ठीक है।
देखें आप इसे, ये इसी टाइप का आपको मिलेगा, बड़े पीसेस में भी मिल जाता है, और जब बड़े पीसेस में मिलता है तो खींचो तो रबड़ की तरह बनता है ये।
हम्म। ठीक है। हम्म। अच्छा, रबड़ की तरह होता है।
इसका इस्तेमाल का तरीका ये है कि जैसे आपने 100 ग्राम का पीस ले लिया, उसे आप इतने पानी के अंदर रखें कि वो डिप हो जाए पानी में, फिर उसको पकाएं, ये बिल्कुल शहद की तरह हो जाएगा।
हम्म हम्म। हम्म, ठीक। हम्म। हम्म हम्म।
और फिर उसके बाद आप इसे जब वो पानी जल जाए और आपका ये गोंद छुआरा रह जाए, क्योंकि इसको साफ़ करना होता है, इसमें मिट्टी भी है, पत्थर भी है, लकड़ियाँ भी हैं, फिर जब ये पिघल जाती है बिल्कुल, अब पानी के अंदर मेल्ट हो जाती है, वो पानी उड़ जाता है जल जल के, फिर इसे उतार के आप कपड़े में छान लें, ठीक है, जो कचरा होगा वो कपड़े में आ जाएगा और आपका साफ़ गोंद छुआरा कप में आ जाएगा।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। मेल्ट हो जाता। हाँ हाँ। ठीक है। हाँ।
फिर उसे रख लें, उसमें से एक चाय वाली चम्मच एक गिलास दूध में मिला के 24 घंटे में एक बार रोज़ाना पिएँ और अपने आप को फिट रखें।
हाँ, ठीक है। ठीक।
ये osteoporosis के लिए भी बेहतर है, ऑस्टियोआर्थराइटिस के लिए भी बेहतर है और ऑस्टियोपीनिया के लिए भी बहुत बेहतर है ये।
ठीक ठीक ठीक।
यानी हड्डियों के जितने भी प्रॉब्लम्स हैं ये उनके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है, क्योंकि इसमें विटामिन के भी पाया जाता है, इसमें विटामिन डी भी है, कैल्शियम भी है और इसके अंदर बहुत सारे, जैसे जिनसिंग के अंदर एक ताकत होती है, वो चीज़ भी पाई जाती है इसमें।
हम्म हम्म। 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 ज़ाहिर बात है कि वो छुआरा या अपना खजूर जो है उसके अंदर वैसे ही इतने फ़ायदे होते हैं, तो उसका जो गोंद होगा लाजमी उसके अंदर भी बहुत सारे फ़वाइद होंगे।
खजूर जो होती है उसके बेनिफिट्स और ज़्यादा बढ़ जाते हैं, क्योंकि ये पूरे दरख्त का निचोड़ होता है ये, और इसमें जो है आयरन भी है, क्योंकि बाज़ लोगों को खून की कमी हो जाती है, ये उसके लिए भी बहुत ज़्यादा बेहतर है ये।
सही बात है बिल्कुल। हम्म। ज़बरदस्त।
और इसको जिस तरह आपको मैंने तरीका बताया है कि आप इसका 100 ग्राम का पीस ख़रीदें और उसे पानी में डिप करें और उसे पकाएं, इतना पकाएं कि वो पानी जल जाए और ये शहद की तरह बन जाएगा गाढ़ा।
हम्म। लिक्विड हो जाए बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
फिर इसे उतार के आप छान लें और किसी कप में रख लें और उसमें से एक चाय वाली चम्मच एक गिलास दूध में मिला के रोज़ाना एक टाइम इस्तेमाल करें किसी भी वक्त।
छान लें। अच्छा, शुगर पेशेंट इस्तेमाल कर सकता है?
बिल्कुल कर सकते हैं, इसमें मिठास नहीं होती इतनी, ये फीका होता है, ये
नहीं होती है। ठीक है। अच्छा, गोंद का जो जो यानी कि छुआरे का जो गोंद होता है वो फीका होता है, ठीक है, मीठा नहीं होता, तो शुगर पेशेंट भी इसको इस्तेमाल कर सकते हैं।
गोंद है, जी जी फीका होता है, मीठा नहीं होता ये। और बिल्कुल इस्तेमाल कर सकते हैं तमाम जिस्म की ताकत के लिए।
जिस्म के दर्दों के लिए, जिस्म के ताकत के लिए और जिस्म के दर्द वगैरह के लिए भी।
जी बिल्कुल, जैसे बाज़ लोग कहते हैं ना कंधों में दर्द है, हड्डियों में दर्द है, टांगों में दर्द है, बैठ जाते हैं तो फिर वो सुस्त रहने लग जाते हैं, दिल चाहता है लेटे रहें हम, कोई काम ना करें, तो इंशाल्लाह आप इसे इस्तेमाल करें और एक्टिव हो जाएं।
हम्म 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 हम्म, सही बात है। ठीक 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 ठीक, ज़बरदस्त। और ये ऑयल जो है ये क्या लगाने के लिए है?
जी बिल्कुल, ये लगाने के लिए बना रहे हैं हम।
हम्म
और इसमें जिन लोगों को, जैसे बाज़ लोग मुख्तलिफ़ किस्म के तेल लगाते हैं, मसाज कर रहे होते हैं, कोई ज़ैतून का तेल ले रहा है, कोई किस चीज़ का तेल ले रहा है, तो आप अपना पेन किलर ऑयल अपने घर पे ख़ुद बनाएं।
हम्म हम्म ठीक है।
इसमें आपने लेना है ये ज़ैतून का तेल, ज़ैतून का तेल आपने लेना है साठ एम एल,
हम्म। ठीक है।
और इसमें रोगन सुर्ख, ये पंसार से मिल जाता है, रोगन सुर्ख के नाम से मिलेगा आपको, बड़ी बड़ी कंपनीज भी बनाती हैं इसको।
ठीक है। ठीक है। जी।
ये आपने लेना है तीस एम एल।
ठीक है।
और एक बूटी आती है सुरंजान, जी हाँ, ये उसका ऑयल है, रोगन सुरंजान, जी हाँ, ये तीस एम एल।
सुरंजान, रोगन सुरंजान, ठीक है। ठीक है।
इनको मिला लिया, आपका पेन किलर ऑयल तैयार हो गया।
हम्म। ठीक है,
और पूरी बॉडी पे आप मसाज कर सकते हैं, टांगों पे कर सकते हैं, दस से पंद्रह मिनट में आराम आ जाएगा दर्द में।
इंशाअल्लाह।